Hello everyone, आज हमारी थर्ड क्लास है और आज की क्लास में हम थोड़े ज़्यादा टॉपिक्स कवर करेंगे। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पे विजिबल है, हम criminal conspiracy, common intention, abetment, wrongful restraint और Wrongful Confinement करेंगे। तो यहाँ पे ये पांच टॉपिक्स करने के साथ साथ आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखी है तो डेफिनेटली आपको वो देखनी ज़रूरी है। और इसके साथ यहाँ पे अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला topic, criminal conspiracy. Conspiracy generally हम क्या होता है कि आपने सुना होगा षड्यंत्र करना, ठीक है। तो कॉन्स्पिरेसी के साथ यहाँ पे एक वर्ड है क्रिमिनल, क्रिमिनल यहाँ पे ऐड है। तो अब हम इसको जो है बेयर एक्ट के सारे एलिमेंट्स के साथ इसको समझेंगे कि क्या होता है। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बेयर एक्ट की ये डेफिनेशन है, सेक्शन याद करने की ज़रूरत आपको नहीं है। तो हम अब इसको ब्रेक करते हैं। Definition of criminal conspiracy, section 120 का क्लॉज ए बताता है Criminal Conspiracy क्या है। अब इसको हम कैसे ब्रेक करेंगे, when to और मोर पर्सन्स। यहाँ पे इस एक क्लियर एक क्वेश्चन आपका क्या तैयार होता है कि Criminal Conspiracy एक सिंगल पर्सन नहीं कमिट कर सकता। A single person can't commit any criminal conspiracy, minimum two person और more than two person can do it. अब यहाँ पे हम इस वर्ड को तोड़ेंगे यहाँ पे कि एग्री टू डू और कॉज टू बी डन, ठीक है। अब देखिए दो और दो से ज़्यादा पर्सन का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब वो एग्री किस चीज़ के लिए हो रहे हैं, किसी भी चीज़ के लिए वो एग्री हो रहे हैं, ये हम बाद में देखेंगे। पहले एग्री वर्ड को समझना ज़रूरी है। जैसे ही आप एग्री हो गए, ठीक है, मान लीजिए ए है और बी, इन ये दोनों एग्री हो गए। एग्री होते ही यहाँ पे इनका जो है एक्टस रिया का जो आपने एसेंशियल एलिमेंट पढ़ा होगा वो यहाँ पे फुलफिल हो जाता है। मेंस रिया मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में ही बताया था कि Criminal Conspiracy और Abetment में मेंस रिया जो है वो एप्लीकेबल नहीं होता, मेंस रिया नहीं भी है तब भी आप जो है लाइबल होगे, ठीक है। टू डू, टू डू यहाँ पे जो वर्ड है उसका क्या मतलब है कि आप खुद से उसको कर रहे हो, करोगे, या कॉज टू बी डन, या आप किसी और से वो करवाओगे। इतनी चीज़ आपको क्लियर है। तो आपको जब भी आप, मैंने बोला था कि आप एक कॉपी पे जो भी आप जहाँ पे भी आप नोट्स बना रहे हो उसको कंटिन्यू रखना। हम IPC के ज़्यादा ज़्यादा टॉपिक्स उठा के उसको फटाफट ख़त्म करेंगे ताकि हम बाकी के टॉपिक्स भी कवर करवा सकें। तो इसके साथ ही यहाँ पे अब इसको आप हेडिंग किस तरह से बनाओगे, टू और मोर पर्सन, एग्री का अलग, टू डू और कॉज टू बी डन, ठीक है। अब इसका पॉइंट क्या है, इलीगल एक्ट। अब हमें इलीगल एक्ट को समझना ज़रूरी है। इलीगल एक्ट का मतलब क्या होता है, यहाँ पे एक्सप्लेन करके नहीं लिखा है, लेकिन आपको मैं ये सजेस्ट करूँगी जहाँ पे भी आप नोट्स बना रहे हो वहाँ पे आप ये वर्ड लिखिए कि प्रोहिबिटेड बाय लॉ, यानी कि जो सिविल रॉन्ग है जो प्रोहिबिटेड बाय लॉ है, आप ये दोनों टर्म्स को ज़रूर लिखिए, प्रोहिबिटेड बाय लॉ। जो भी एक्ट प्रोहिबिटेड बाय लॉ है, एक सिविल रॉन्ग है, वो आपका क्या आएगा, इलीगल एक्ट में आएगा।
इलीगल एक्ट का समटाइम्स मतलब भी पूछ लेते हैं कि इलीगल एक्ट क्या होता है, आपको पता होना चाहिए। इसके बाद हम हम देखेंगे एन एक्ट। एक्ट कोई सा, कौन सा एक्ट, यहाँ पे एक्ट का मतलब क्या है कि जो इलीगल नहीं है, मान लीजिए वो एक्ट तो आपका इलीगल नहीं है बट इलीगल मीन्स से है, वो कौन से मीन्स से है, इलीगल मीन्स से है। तो यहाँ पे मैं आपको इसका एग्जांपल देती हूँ, बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। मान लीजिए कि मेरे पास दो नंबर का बहुत सारा पैसा है, ब्लैक मनी बहुत सारी है, मैं उसको क्या करती हूँ, अपने पेरेंट्स के या अपने अपने भाई बहन किसी के भी नाम पे उसको डिपॉजिट करा देती हूँ, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने पैसे डिपॉजिट करा दिए, वो मेरी क्या इंटेंशन थी, वो मेरी अच्छी इंटेंशन थी, इंटेंशन अच्छी क्या मतलब मैंने उनके बेनिफिट के लिए पैसे जमा करवा दिए, लेकिन जो पैसे मैंने जमा करवाए वो तो ब्लैक मनी थी। तो यहाँ पे क्या है कि आप तो क्या कर रहे हो, एक्ट इलीगल नहीं करा मैंने, अपने पे अपने घर वालों के अपने पेरेंट्स के नाम पे मैं पैसे जमा करवा रही हूँ, इलीगल नहीं है, बट इलीगल मीन्स से मैंने वो पैसे लिए हैं, ब्लैक मनी है। यहाँ पे वो क्या है कि एक ऐसा एक्ट क्या है वो इलीगल है। Such an agreement is is designated a criminal conspiracy, वो भी Criminal Conspiracy में इंक्लूड हो जाएगी। और Criminal Conspiracy में इंक्लूड होने के साथ साथ यहाँ पे आप देखेंगे कि जो है, अब इसका प्रोवाइजो क्या कह रहा है, प्रोवाइजो समझना ज़रूरी है। प्रोवाइजो में वो कह रहा है कि एग्रीमेंट टू कमिट, आप इसको अंडरलाइन करिए या हाईलाइट करिए, कुछ भी करिए, आपकी वो आपका एग्रीमेंट होगा, आप उस एग्रीमेंट को कमिट करने के लिए रेडी हो जो कि ऑफेंस है। अब ऑफेंस क्या होता है, ऑफेंस कोई भी एक्ट होता है या ओमिशन होता है, ठीक है, एक्ट या ओमिशन होता है जो प्रोहिबिटेड बाय लॉ है, ठीक है, प्रोहिबिटेड बाय लॉ है। अब देखिए दोनों में यहाँ पे आप देखोगे इलीगल एक्ट और ये ऑफेंस, दोनों में अंतर है। ऑफेंस में आपका क्या है कि प्रोहिबिटेड बाय लॉ तो है, साथ में पनिशेबल बाय लॉ भी है कि आपको पनिशमेंट भी मिलेगी, इसमें पनिशेबल बाय लॉ है और इसमें जो है कुछ स्पेशल लॉज भी होते हैं, कुछ लोकल लॉज भी होते हैं, उसमें भी ऑफेंसेस जो है अपने अपने क्राइटेरिया में पनिशेबल होते हैं। Shall not amount to criminal conspiracy unless some act beside the agreement is done by one or more parties. ठीक है, वो पनिशमेंट कब तक नहीं हो जब तक आप उसको करते नहीं हो। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें इसकी इस तरह से हैं, इसका प्रोवाइजो ये चीज़ क्लियर कहता है कि no agreement except an agreement to commit an offence shall amount to criminal conspiracy unless some act beside the agreement is done by one or more parties. तो यहाँ पे ये है। अब इसकी एक्सप्लेनेशन जो है वो क्या है कि ये बात बिल्कुल इमटेरियल है, whether the illegal act is the ultimate object of such agreement, और या तो वो अल्टीमेट ऑब्जेक्ट हो या इंसिडेंटल ऑब्जेक्ट हो उस आपके एक्ट का, जो भी आप कर रहे हो, ये बात बिल्कुल आ, क्या है, इमटेरियल है। आपको सिर्फ इसमें तीन चीज़ें समझनी है Criminal Conspiracy में।
कि यहाँ पे वो इलीगल एक्ट होगा और वो एक्ट जो है लीगल भी हो सकता है लेकिन इलीगल मीन्स से है, इतना आपको ध्यान रखना है। टू और मोर पर्सन का आपको कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है। अब इसके साथ यहाँ पे इसकी पनिशमेंट एंट्रेंस पर्सपेक्टिव से बिल्कुल भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं आपको साथ के साथ यहाँ पे जो दिखा भी रही हूँ, मैं आपको बता भी दूंगी आपको क्या क्या नोट करना ज़रूरी है। बाकी चीज़ें आप चाहे स्क्रीनशॉट लेके सिर्फ पढ़ लीजिए, इसमें सिर्फ आपको इसकी पनिशमेंट पढ़ लेनी है कि यहाँ पे पनिशमेंट क्या मिलेगी अगर आप ऑफेंस किसी के डेथ के लिए कमिट करते हो तो आपको रेगेरियस पनिशमेंट मिलेगी, दो साल तक की, उससे ज़्यादा भी मिल सकती है। यहाँ पे ये नहीं क्लियर मेंशन है कॉन्स्पिरेसी के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे इसका पार्ट टू क्या कह रहा है, वन ट्वेंटी का पार्ट टू कह रहा है कि whosoever is a party of criminal conspiracy, अगर कोई Criminal Conspiracy की पार्टी है, Criminal Conspiracy की party other than a criminal conspiracy to commit offence punishable as aforesaid, यानी कि डेथ के अलावा अगर कोई भी ऑफेंस वो कमिट कर रहा है, ऑफेंस कमिट कर रहा है मतलब कोई ऐसी Criminal Conspiracy बना रहा है कि यहाँ पे जो वो डेथ से अलग है, तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि पनिशमेंट जो है वो छः महीने से ज़्यादा नहीं होगी, फ़ाइन हो सकती है, बहुत हो सकती है। अब इसमें आपको कुछ चीज़ें समझने कैसे ज़रूरी है। Criminal Conspiracy में मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि ए बी सी डी यहाँ पे दोस्त होते हैं, दोस्त या आप कुछ भी मान लीजिए, ठीक है, दोस्त होते हैं। यहाँ पे उनका ये होता है कि अब ये बैंक में रॉबरी करने की प्लानिंग बनाते हैं। बहुत ध्यान से आपको इस एग्जाम्पल को समझना है, इस Criminal Conspiracy को समझनी है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और यहाँ पे आप चाहे तो इसको लिख भी सकते हैं। ए क्या करता है, वो बोलता है कि मैं बैंक के बाहर देखूंगा कि कोई अंदर आ तो नहीं रहा। बी का उसमें ये काम होता है कि बी यहाँ पे वेपन्स लेकर आए ले, लेगा और सी क्या करेगा, यहाँ पे वो जो बैंक वालों से पैसे लेके उसको रखेगा और डी यहाँ पे बाहर वैन में रहेगा और जैसे ही ये मतलब काम करके आए और डी किस ये सारे वैन में बैठे और डी उस वैन को लेके चला जाए, ठीक है। अब इसको इसमें चारों का रोल अलग अलग है। अगर आप चारों के काम देखेंगे, चारों का काम बिल्कुल अलग है, लेकिन यहाँ पे चारों जो लोग हैं वो यहाँ पे एक Criminal Conspiracy में इन्वॉल्व हैं, सबकी सेम प्लानिंग है। ये एग्जाम्पल आपको इसलिए भी समझना ज़रूरी है क्योंकि आगे अभी हम जो कॉन्सेप्ट करेंगे उसमें मैं इसी एग्जाम्पल को रेफ़र करूँगी। आपको ये एग्जाम्पल बहुत ध्यान से समझना है। तो ऐसे में चारों का रोल अलग अलग है, लेकिन चारों एक ही ऑफेंस के साथ जुड़े हैं, सेम ऑफेंस है इनका, सेम ऑफेंस के साथ इनकी Common intention है। Common intention अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको अभी ये ध्यान में रखना है Common intention वर्ड, ठीक है। Common intention के साथ साथ अगर इनकी लाइबिलिटी।
एक लाइबिलिटी होती है। लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है कि आपने जो ऑफेंस आप कर रहे हो, जो आपने कल्पेबिलिटी है, जो आपकी, जो भी आपने ऑफेंस किया है, तो उसमें जो आपकी लाइबिलिटी बनती है, ठीक है। इन्होंने ये काम किया है, बैंक रॉबरी की है, इनकी लाइबिलिटी डेफिनेटली बनेगी, वो इक्वल लाइबिलिटी बनेगी। लेकिन जब उस लाइबिलिटी की, जो उनकी लाइबिलिटी होती है, उस लाइबिलिटी के हिसाब से उनकी पनिशमेंट का अमाउंट भी डिसाइड होता है, ठीक है। ये चीज़ समझनी ज़रूरी है। तो यहाँ पे सबकी इक्वल लाइबिलिटी होगी, बेशक से उनका काम अलग है तब भी। ये क्वेश्चन बहुत आता है। लेकिन अब इसमें मैं एक चीज़ और यहाँ पे ऐड करना चाहूँगी। मान लो कि डी जो, जब ये चारों प्लानिंग कर रहे थे, ठीक है, ये चारों मिलके प्लानिंग कर रहे थे, हम क्या करेंगे, बैंक रॉबरी करेंगे। लेकिन डी क्या बोलता है, डी बोलता है इसमें तो बहुत ज़्यादा खतरा है। जिस वक्त प्लानिंग हो रही थी, डी बोलते हैं इसमें तो बहुत ज़्यादा खतरा है, मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि मैं तुम्हारे साथ नहीं काम ही करूँगा, मैं ये ऑफेंस नहीं करूँगा और मैं यहाँ से जा, जा रहा हूँ। अब ये प्लानिंग जो है वो इन तीन तक सीमित रह जाती है। अब ये प्लानिंग इन तीन तक सीमित रह जाती है। डी, इसमें डी की कोई लाइबिलिटी नहीं होगी, डी की इसमें कोई भी लाइबिलिटी नहीं होगी, यहाँ पे लाइबिलिटी सीमित होकर रह जाएगी ए बी सी तक। अब हम यहाँ पे देखेंगे, ये हमारा Criminal Conspiracy का पार्ट पूरा होता है, इससे ज़्यादा एंट्रेंस के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब Common intention, Common intention यहाँ पे प्री अरेंज प्लान, ये वर्ड बहुत आता है, प्री अरेंज प्लान। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपके एमसीक्यू में प्री अरेंज प्लान या ऐसा कुछ वर्ड उठा के दे दे। आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि Common intention क्या है। क्या अगर मैं कहती हूँ सिमिलर इंटेंशन है, सिमिलर इंटेंशन क्या Common intention है? आप इसको, आ, इसका आंसर आप खुद सोचिए जब तक हम इसको डिस्कस करते हैं। अब मैं जो हमारा पिछला एग्जाम्पल था ए बी सी डी वाला, तो वो आप उसमें देखोगे उसमें क्या थी, Common intention थी, ठीक है। Common intention क्या होनी चाहिए, काफ़ी सारे अलग अलग पर्सन की, सेवरल पर्सन की भी क्या होनी चाहिए, फर्दरेंस ऑफ Common intention. जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, मैंने आपसे पूछा था सिमिलर इंटेंशन क्या Common intention है, ए और ये एक पर्सन है बी, ठीक है, ये दोनों पर्सन अलग अलग हैं, इसको बहुत ध्यान से देखिएगा आप। यहाँ पे सी है, ठीक है, सी को ये दोनों ही मारना चाहते थे, ए सी को मारना चाहता था, बी भी सी को मारना चाहता था, ठीक है। ए और बी की आपका हो गया सिमिलर इंटेंशन है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को यही लगेगा कि सिमिलर इंटेंशन है। ए और बी आपस में एक दूसरे को नहीं जानते, ए सी को जानता है, बी सी को जानता है, ए और बी आपस में एक दूसरे को नहीं जानते हैं। ए और बी की सिमिलर इंटेंशन है लेकिन इन दोनों की Common intention नहीं है। Common intention जो है वो मस्ट बी कम्युनिकेटेड बिटवीन, और अमंग देम, यानी कि जिन पर्सन के बीच में वो ऑफेंस जो कर रहे हैं उनके बीच में वो कम्युनिकेट भी होनी चाहिए। अगर उनके बीच में कम्युनिकेशन नहीं है तो आप कैसे कहोगे Common intention है। इनके अलग अलग अपने सिमिलर इंटेंशन है। हो सकता है डी भी सी को मारना चाहता हो और सी के पास बहुत पैसे आ गए हैं और डी कहता है मैं मारूँगा इसको या मैं चोरी करूँगा, कुछ भी करेगा वो। लेकिन Common intention जो पर्सन करने जा रहे हैं सेम ऑफेंस के लिए, वो सेम क्या होनी चाहिए, उसके रिगार्डिंग Common intention होनी चाहिए। Common intention इसलिए आपको समझना ज़रूरी है क्योंकि अब जो एंट्रेंस का लेवल ऐसा नहीं है कि बस ये एक वर्ड पूछा, एक वर्ड आपने याद किया था वैसा आ जाए। आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी होना ज़रूरी है, तभी आप एंट्रेंस क्लियर कर पाओगे। और यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर करना इससे भी ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन जिस तरह से आते हैं तो आप उन्हें टैकल कर पाओगे। अब देखो यहाँ पे Abetment ऑफ थिंग, Abetment से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। Abetment से रिलेटेड यहाँ पे आ, जो होते हैं कुछ स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं। तो आ, मैं अब आपका टेस्ट लूँगी यहाँ पे फोर्टीन को, मैं सोच रही हूँ मॉर्निंग में लूँ, तो मैं जितना भी IPC कराऊंगी उसका टेस्ट लूँगी। आप इन सभी कॉन्सेप्ट को ध्यान से पढ़ें, इसको जितना हो सके शेयर करें और प्रीवियस वीडियोस का भी आप रिवाइज करते जाएँ। तो Abetment जनरली एक वर्ड, ठीक है, अब हम एक वर्ड पे जाते हैं। Abetment का क्या मतलब होता है? Abetment का मतलब हम समझने के लिए हम समझेंगे पहले इसके एलिमेंट्स को। A person abets the doing of a thing. एक पर्सन जो है वो अबेट कर रहा है कुछ करने के लिए। कुछ करने के लिए कैसे? तो एलिमेंट्स पे जाने से पहले मैं आपको एक एग्जांपल दे देती हूँ ताकि आप बहुत अच्छे से इसे समझ पाएंगे। ए ने आ, एक, ये ए है, ए को सी बिल्कुल नहीं पसंद, ए को सी बिल्कुल नहीं पसंद, यहाँ पे बी उसका दोस्त है, ठीक है, ए को सी बिल्कुल नहीं पसंद, बी उसका दोस्त है। बी और सी की लड़ाई हो गई आपस में, फाइट हो गई, ठीक है। अब ए को ये पता चला कि एफ की बी और सी की फाइट हो गई है, लड़ाई हो गई है, तो ए क्या करता है, बी को उकसाता है, उसको अबेट करता है, सॉरी इंस्टिगेट, यहाँ पे उसको उकसाता है कि सी से तुम्हारी लड़ाई हो गई है, तुम सी को इंजरी पहुंचाओ या सी को मारो या तुम सी का कुछ लॉस करो। टोटल फाइनली यहाँ पे क्या है कि कुछ ऐसा ऑफेंस करो या तो सी को जान से मार दो, ठीक है, ऐसे कहता है। और बी उस एक्ट को करता है या नहीं करता वो एक अलग फेस है, बट ए क्या कर रहा है, वो बी को उकसा रहा है, ठीक है, इंस्टिगेट कर रहा है। ए क्या कर रहा है यहाँ पे, Abetment कर रहा है। ए Abetment कर रहा है और ए यहाँ पे क्या कहलाएगा, अबेटर। ए यहाँ पे क्या कहलाएगा, अबेटर, ठीक है। अब देखिए, अब ये एग्जाम्पल जब भी हम इस पूरे Abetment को समझेंगे, ये एग्जाम्पल आपके सामने होना चाहिए। इंस्टिगेट करता है, क्या करेगा वो, इंस्टिगेट करेगा, इंस्टिगेट करेगा एक पर्सन को इंस्टिगेट करने का मतलब क्या होता है कि आप किसी को उकसा रहे हो, आपकी वो कोई ऑफेंस करो, इस कंडीशन में वो ऑफेंस सामने वाला बंदा कर रहा है या नहीं कर रहा वो मैटर नहीं करता। जैसे मैंने आपको अभी जो एग्जांपल दिया था ए बी सी का, तो ऐसे में बी वो ऑफेंस करे ना करे वो मैटर नहीं करता, इंस्टिगेट के लिए वो लाइबल होगा। अब इसका सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, पार्ट आप ध्यान नहीं रखेंगे, ये जो मैंने रेड रेड कर रखा है, मार्क कर रखा है, ये आप ज़रूर लिखिए। इसके बाद क्या है कि इंस्टिग सेकेंड पार्ट कह रहा है एंगेज विथ वन और मोर अदर पर्सन, किसी एक या किसी ज़्यादा पर्सन से मिलके वो कॉन्स्पिरेसी कर रहा है, कॉन्स्पिरेसी कर रहा है, ठीक है। जैसे कि मान लो ये इसको बोलेगा कि हम दोनों मिलके करते हैं या मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगा, हेल्प वाला पार्ट अलग है, लेकिन हम मिलके करते हैं और भी लोगों को मिला लेता है, तो वो कोई एक्ट भी करता है, कोई इलीगल ओमिशन भी करता है, तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि वो किसके लिए लाइबल होगा, Abetment के लिए, ठीक है। अब इसके साथ यहाँ पे भी ऑफेंस का होना ना होना ज़रूरी नहीं है। थर्डली पार्ट है इसका इंटेंशनली एड्स। इंटेंशनली ऐड करना कि मान लो बी ने ए का, अब इसमें देखो क्या करते हैं, अब मान लो ये आ, इसी एग्जाम्पल को हम कंटिन्यू करेंगे। हमने ये एग्जाम्पल छोड़ा था कि ए ने बी को इंस्टिगेट कर दिया, अब इसको हम कंटिन्यू करते हैं, बी ने सी को मार भी दिया, ठीक है, बी ने सी को मार दिया। अब ए के पास गया बी, मैंने तो सी को मार दिया, मेरे को गन छुपानी है और मुझे हो सकता है खुद भी छुपना पड़े, तो ए क्या करता है, ए जो भी बी है, बी के गन को ए छुपा देता है, कहता है कि तुम एक काम करो, मेरा जो है दिल्ली से बाहर एक घर है, तुम वहाँ पे जाके छुप जाओ, वहाँ उसके बारे में किसी को नहीं पता, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, ठीक है। यहाँ पे अब वो क्या कर रहा है, उसको इंटेंशनली ऐड भी कर रहा है कि वो क्या करे उस एक्ट और ओमिशन को जो उसने करा है उसके रिगार्डिंग, या हो सकता है ए बी को गन ला के दे दे, लो तुम इस गन से शूट कर दो, तो ये इंटेंशनली ऐड है। ऐसे में ऑफेंस का कमिट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें जो ये फर्दरेंस वाले पार्ट हैं इसमें है, इसमें Common intention होनी चाहिए, ये हमारा Abetment का पार्ट है। Abetment बस इतना सा ही है। अब इसकी एक्सप्लेनेशन थोड़ी सी है, एक्सप्लेनेशन जो रीड आउट करनी है, ये क्या है इसमें कि जो भी एक पर्सन होता है, हो सकता है वो विलफुली मिस रिप्रेजेंट कर रहा हो या विलफुली ऐसे कुछ कंसील कर रहा हो, कंसील यानी कि कुछ फैक्ट को छुपा रहा हो या कुछ डिस्क्लोज कर रहा हो, कुछ और डिस्क्लोज छुपा रहा हो, कि ऐसे कुछ वो वॉलंटियरली ऐसा कारण बना दे कि सामने वाला पर्सन उसको करे, ठीक है, सामने वाला पर्सन उसको करे, इस तरह से ये जो है वो यहाँ पे इसके एक्सप्लेनेशन में है। अब इसकी इलिस्ट्रेशन पढ़ना ज़रूरी है, जैसे मैं हर बार कहती हूँ कि इलिस्ट्रेशन में से क्वेश्चंस आते हैं, इलिस्ट्रेशन पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक पब्लिक ऑफिसर है ए, जो अथोराइज्ड बाय क्या है कोर्ट ऑफ जस्टिस की, वो क्या करे, जेड को एप्रीहेंड करे। बी इस फैक्ट को जानता है और ये भी जानता है कि सी जेड नहीं है। ए को बोला गया है आप जाके जेड को अरेस्ट करो, बी एक तीसरा पर्सन है, बी क्या करता है, बी जानता है कि जिसको ये, ये अरेस्ट करने जा रहा है वो मिसरिप्रेजेंट यानी वो जेड नहीं है, वो सी है। विलफुली इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है ए के सामने कि सी इज जेड, कि सी जेड है, और इंटेंशनली वो क्या करता है कि वो ए जो है क्या करता है, सी को पकड़वाना चाहता है इंस्टीड ऑफ जेड। यहाँ पे बी ने क्या करा है, इंस्टिगेट किया है, इंस्टिगेशन किया है द एप्रीहेंशन ऑफ सी। तो ये चीज़ इसमें है। अब इसके बाद इसकी सेकेंड एक्सप्लेनेशन यहाँ पे कहती है कि who's, uh, whoever either prior to or at the time of commission of act does anything in the order of facilitate the commission of the act and thereby facilitate the commission thereof is said to be aid of doing of the act. तो यहाँ इसमें एक्सप्लेनेशन इसकी इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ आपको मेजर कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है Abetment होता क्या है और उसकी इलस्ट्रेशन। अब हम यहाँ पे दो छोटे-छोटे टॉपिक्स करेंगे, बहुत ही माइनर माइनर टॉपिक्स हैं, बस आपको इसमें समझना ज़रूरी है। एक बार आप इसको बहुत ध्यान से आप पूरा सुने, आप पूरे यहाँ पे एक होता है ना फिजिकली प्रेजेंट, एक होता है मेंटली, आप पूरी तरह से यहाँ पे प्रेजेंट रहें, उसको बहुत ध्यान से बस आप समझ लो। जितनी देर आप सुन रहे हो समझ रहे हो, बस उतनी देर आप पूरी तरह से अवेलेबल रहो। आपको दोबारा इस टॉपिक को छूने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप कोई सा भी क्वेश्चन जो है वो कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो Wrongful Restraint, Wrongful Restraint में आपको मैं पहले कुछ पिक्चर्स बना के दिखाती हूँ, आप उस पिक्चर्स से बहुत अच्छे से क्लियर इस चीज़ को कर पाओगे। ये जो रेड वाला मैंने पार्ट बनाया है ये पूरी तरह से क्या है, ये ब्लॉक है, और जो येलो पार्ट है मेरा ये वाला रास्ता ओपन है, ठीक है, ये वाला रास्ता ओपन है। अब यहाँ पे देखो, अभी इसमें कुछ पिक्चर्स हैं। इस पिक्चर में जैसे आप देखोगे पहली पिक्चर में, ठीक है, पहली पिक्चर में क्या है, एक रेड वाला ब्लॉक है और उस रेड वाले ब्लॉक के अलावा बाकी तीन जो है येलो ब्लॉक, यानी आपका रास्ता खुला है। सेकंड वाले में दो ब्लॉक्स बंद हैं, दो साइड ओपन है। थर्ड वाले में थ्री ब्लॉक्स बंद हैं, एक साइड ओपन है। फोर्थ वाला तो, अ, मतलब थोड़ा सिमिलर ही है, इसमें एक रास्ता आधा बंद है आधा खुला है, बाकी के तीन पूरे खुले हुए हैं, ठीक है। तो ये पिक्चर बस आपने ध्यान रखी तो आपका Wrongful Restraint अब कंप्लीट हो चुका है। अब इसको Wrongful Restraint को देखते हैं हम क्या है कि वॉलेंटियरली ऑब्स्ट्रक्ट, ठीक है, मैंने किसी पर्सन को वॉलेंटियरली ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया, ठीक है, एनी डायरेक्शन में, किसी भी डायरेक्शन में। अब यहाँ देखना वॉलेंटियरली वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वॉलेंटियरली ऑब्स्ट्रक्ट करा है किसी पर्सन को, किस कहाँ जाने के लिए, किसी भी डायरेक्शन में जाने के लिए। अब किसी भी डायरेक्शन में कौन सी किसी भी डायरेक्शन हो सकती है यहाँ पे, जहाँ पे मेरे जाने का राइट हो। मान लो कहीं पर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है और वहाँ पे किसी का भी जाना मना है क्योंकि आगे खतरा है, और मैं बोलूँ मैं वहाँ जाऊँगी, मुझे वहाँ से जाने से रोका जा रहा है, मुझे रेस्ट्रेन किया जा रहा है, गलत है ये। ये कैसे गलत है? क्योंकि वहाँ पे जाना मेरा राइट ही नहीं है। जहाँ पे जाना मेरा राइट है जिस डायरेक्शन में, अगर मुझे उस डायरेक्शन में जाने से रोका जा रहा है, वॉलंटियरली रोका जा रहा है, तो वो Wrongful Restraint होगा।
ठीक है। अब एनी डायरेक्शन है यहाँ पे, एनी डायरेक्शन यानी कि अगर एक डायरेक्शन बंद है तो दूसरी डायरेक्शन में जाने का मेरे पास रास्ता है, बस ये ध्यान रखना। बाकी रास्ते मेरे पास है, मैं पूरी तरह से रिस्ट्रेन नहीं हूँ, जहाँ मेरे पास एक रास्ता यहाँ पे बंद कर दिया है, ठीक है। अब इसकी एक्सेप्शन क्या है कि मान लो जैसे मैंने अभी आपको बताया कोई प्राइवेट वे है जहाँ पे बहुत ज़्यादा लैंड ख़राब है, वाटर पड़ा हुआ है, गुड फेथ में अगर मैं किसी को रोकती हूँ, मान लो उसका लॉफुल राइट भी हो, बट मैं गुड फे-, गुड फेथ में अगर किसी को रोक रही हूँ तो वो इसकी एक्सेप्शन है कि भाई तुम्हारी भलाई है। अब इसकी इलस्ट्रेशन क्या है कि ए ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है, A obstruct a path along with Z has a right to pass, ठीक है, जेड का जाने का राइट है, मैं रोक रही हूँ। A not believing in a good faith, A की गुड फेथ नहीं है, ठीक है, that he has a right to stop the path, Z is thereby prevent from passing, A wrongfully restrains, ठीक है। मान लो एक रास्ते से मैंने रोक दिया तो वो क्या हो जाएगा, रॉन्गफुली रेस्ट्रेन हो जाएगा। देखो ये कितने भी रास्तों से रोका रोकेगा वो रॉन्गफुली रेस्ट्रेन हो जाएगा, लेकिन अगर जहाँ पर चारों ब्लॉक्स हैं, चारों ब्लॉक्स यानी कि कहीं से भी मैं जाने का रास्ता नहीं दे रही हूँ, वो कन्फाइनमेंट है। मैंने यहाँ पे आपको ये पिक्चर इसलिए बनवाई, बना के दिखाई कि आप कन्फाइनमेंट और रेस्ट्रेन में अंतर कर पाओ, ठीक है। तो रॉन्गफुली रेस्ट्रेन जो है हमारा वो ये है रॉन्गफुली रेस्ट्रेन, ठीक है। अब इसकी इलस्ट्रेशन बहुत ज़रूरी है ध्यान में रखनी, क्योंकि उसको कन्फाइनमेंट के साथ आप कंफ्यूज कर सकते हो। अब कन्फाइनमेंट हमारे लिए समझना ज़रूरी है। रॉन्गफुली कन्फाइनमेंट आपको सेक्शंस बिल्कुल ध्यान नहीं रखने, हाउएवर मैंने मेंशन किए हैं, बट आप इतना नहीं याद कीजिए उसको, अगर आपको याद हो जाते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है। Whoever wrongfully restrain any person, किसी पर्सन को वो रॉन्गफुली रेस्ट्रेन कर रहा है, पिछले की तरह ही है, किस मैनर में, जहाँ पे उसको जाने का राइट है, बियॉन्ड सर्टेन सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट्स, जो उसकी लिमिट है उस लिमिट से। जैसे कि आप एक रूम में हो, आपको रूम से रूम में बंद कर दिया जाए, उस रूम में विंडो भी नहीं है, बाहर से लॉक लगा दिया, आपको क्या कर दिया, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट कर दिया। मान लो एक रूम है, उसमें आपका, उसमें दो गेट है, दोनों गेट में से एक गेट ओपन है, एक गेट पे मैं लॉक लगा दूँ, वो रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट नहीं होगा, आप दूसरे गेट से जा सकते हो, ठीक है, वो रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट नहीं है। तो रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट और रेस्ट्रेन में डिफरेंस ध्यान से आपको करना है। अब इसके साथ यहाँ पे इसमें बस इतना ही है। इसकी इलस्ट्रेशंस देख लेते हैं हम लोग। इसके इलस्ट्रेशंस किस तरह से हैं कि ए कॉजेज जेड, ठीक है, to go within a, to go within a wall space and lock Z in and Z is thus prevented from proceeding in any direction, ठीक है, एनी डायरेक्शन, किसी भी डायरेक्शन में जाने से रोक दिया है, और beyond the circumscribing line of wall, ठीक है, ए रॉन्गफुली कन्फाइंस जेड, अब इसका सेकेंड इलस्ट्रेशन देखते हैं। A places man with firearms at the outlet of a building and tells Z that they will fire at Z. ठीक है, ए क्या करता है, ए प्लेसेस अ मैन, यहाँ पे एक फायर आर्म्स के थ्रू एक मैन को यहाँ पे एक रखता है बिल्डिंग के बाहर और कहता है जेड से कि they will fire at you, कि तुम पे फायर कर देंगे। If Z attempt leave the building, अगर जेड इस बिल्डिंग से निकला तो वो जेड को क्या कर देंगे कि वो उसको जला देंगे, फायर कर देंगे उस पर। तो यहाँ पे जो है रॉन्गफुली कन्फाइन करता है। ठीक है, जैसे आपने काफ़ी सारे पिक्चर्स में भी देखा होगा कि जो बॉम्ब होते हैं, कौन से जो फटने वाले बॉम्ब्स होते हैं, उसको एक चेयर पे जिस पर्सन को बिठाया जाता है और उस पर बॉम्ब्स उसे बांध दिया जाता है कि अगर तुम मूव करोगे तो ये फट जाएंगे और तुम मर जाओगे, चाहे फिर वो रूम खुला ही हो, लेकिन उस चेयर से उसको पूरी तरह से इस तरह से कर देते हैं कि वो मूव नहीं कर सकता। तो ये भी इस तरह से भी आप जो है इसमें कन्फाइनमेंट्स होता है कि ये पर्सन को क्या कर रहा है, रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर रहा है, उसको क्या कर रहा है, ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है कहीं पर भी मूव करने से। तो नेक्स्ट वाले जो हमारी क्लास होगी उसमें हम जो है ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी को देखेंगे। जितने भी सारे प्रॉपर्टी के अगेंस्ट ऑफेंस ऑफेंसेस हैं उन सभी ऑफेंसेस को हम कवर करेंगे। तो आपकी आज की क्लास में जितना भी हुआ है आप उसकी कोशिश कीजिए कि एमसीक्यूज आप साथ के साथ सॉल्व करें, जिससे आपके प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। और अगर इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट है डू कमेंट बिलो, और आपको जैसा भी आप, आपको ये क्लास जैसी भी लगी आप उसका रिव्यू कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। Thank you.